दोस्तों, आज मैं आपको घर पर अपने होम गार्डन में भिंडी ग्रो करने के लिए ऐसी 10 tips देने वाला हूँ, जिसकी मदद से आप अपने होम गार्डन में ढेर सारी भिंडी को ग्रो कर सकते हैं और उससे कंटिन्यूअस हार्वेस्ट ले सकते हैं। मतलब एक बार भिंडी लगाने के बाद आपको उससे हमेशा भिंडी हार्वेस्ट करने को मिलती रहेगी। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मैं जो भी नया वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो आज हम बात करने वाले हैं भिंडी के पौधे को कैसे घर पे ग्रो करें। भिंडी को मेनली okra या लेडी फिंगर्स के नाम से भी जाना जाता है, जो कि हेल्थ के लिए बहुत फ़ायदेमंद होती है और इसे होम गार्डन या फिर अपने टेरेस गार्डन में उगाना बहुत ही आसान है। आज मैं आपको कुछ ऐसी 10 tips देने वाला हूं जिसकी मदद से आप अपने होम गार्डन में ढेर सारी भिंडी ग्रो कर सकते हैं। तो इस वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक देखिए, किसी भी स्टेप को मिस ना करें। इसे देखने के बाद अपने होम गार्डन में आप ढेर सारी भिंडी को ग्रो कर लेंगे। तो शुरुआत होती है भिंडी को लगाने से कि भिंडी को कैसे लगाया जाता है। तो भिंडी को लगाने के लिए इसके बीज की आप नर्सरी तैयार कर सकते हैं या तो आप इसके बीज को सीधे ही गमले में लगा सकते हैं। तो नर्सरी तैयार करते समय ध्यान रखें कि भिंडी को ट्रांसफ़र शॉक ना लगे। भिंडी के बीज को उगने में जो है 4 से 12 दिन लग जाते हैं। डिपेंड करता है कि आप किस टेम्परेचर में भिंडी को लगा रहे हैं। यदि आपके यहाँ टेम्परेचर जो है 15 डिग्री सेल्सियस से ऊपर है तो आप भिंडी को लगाना शुरू कर सकते हैं। और भिंडी को लगाने का जो सही समय होता है वह गर्मियों का समय होता है, स्पेशली यह समर क्रॉप है। तो आप फरवरी से जून तक भिंडी को लगा सकते हैं। मतलब फरवरी से जून तक जो 5 महीने होते हैं उसमें आप भिंडी को लगा सकते हैं। और इसका जो सबसे अच्छा रिजल्ट मिलता है वह है 30 से 35 डिग्री सेल्सियस पर भिंडी काफ़ी अच्छी ग्रो होती है और उसमें ढेर सारी फ्लावरिंग और फ्रूटिंग होती है। तो भिंडी के बीज को सीधे भी लगाया जा सकता है और इसकी नर्सरी भी तैयार कर सकते हैं। दूसरी बात करें कि भिंडी को जो हमें लगाना है उसकी मिट्टी कैसी होनी चाहिए। तो भिंडी जो है स्पेशली गर्मियों में होने वाली सब्जी है और इसके लिए जो हम मिट्टी लेंगे वह जो उसमें पानी नहीं रुकना चाहिए और साथ में उसमें नमी बनी रहे, इस तरीके की आपको मिट्टी लेनी है। तो मिट्टी के लिए हम यूज करेंगे 50% नॉर्मल सॉइल और 50% गाय के गोबर की खाद को। अगर आप इस तरीके से मिट्टी नहीं बनाना चाहते तो आप ले सकते हैं 40% नॉर्मल सॉइल, 40% गाय के गोबर की खाद और आप 20% मिला सकते हैं उसमें कोकोपीट। कोकोपीट मॉइस्चर को मेंटेन रखेगा, साथ में आपकी जो मिट्टी है उसको हल्का भी बनाएगा। तो कंपोस्ट और कोकोपीट मिलाने का हमारा पर्पस मिट्टी को हल्का बनाना होता है ताकि हमारे टेरेस पर ज़्यादा वजन ना पड़े।
तो इस तरीके से मिट्टी बना लीजिए और इस मिट्टी में अब आप जो भी भिंडी के पौधे या बीज लगाएँगे वह काफ़ी अच्छे से ग्रो करेंगे। तीसरी बात करें कि भिंडी जो है आ, समर क्रॉप है मतलब गर्मी में होती है तो इसे पानी की बहुत ज़्यादा नीड होती है। तो यदि आप गर्मियों के दिनों में जैसे कि फरवरी में अगर आप लगाएँगे तो मार्च अप्रैल में जब भिंडी हार्वेस्ट करेंगे तो इस समय आपको डेली वाटरिंग करनी है। पानी देना बहुत ज़रूरी होता है क्योंकि भिंडी में जो है नमी बनी रहनी चाहिए। अगर आप प्रॉपर वाटरिंग करेंगे तो आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। इसलिए जब भी आप को लगे कि ऊपर की मिट्टी सूखी है और उसमें पानी दे दीजिए। पौधों को पानी कैसे देना है उसका कंप्लीट वीडियो हमारे चैनल पे अपलोड है। आपके राइट साइड पर आई बटन शो हो रहा होगा, वहाँ जाकर आप देख सकते हैं, आप समझ जाएँगे कि पौधों को पानी कब और कैसे देना चाहिए। हम नेक्स्ट टिप की बात करते हैं तो container साइज स्पेशली बहुत सारे जो सब्सक्राइबर हैं मेरे कमेंट्स करते हैं कि सर कितने भिंडी के पौधे को किस साइज के गमले में लगाना चाहिए, साथ में हम कितने भिंडी के पौधे लगाएँ जो एक स्मॉल फैमिली के लिए जो है हमें खाने को उसमें ढेर सारी भिंडी मिले। तो container साइज की बात करें तो भिंडी को मिनिमम 12 बाई 12 इंच के container मतलब pot में लगा सकते हैं आप या grow bag में लगा सकते हैं। जैसे मैंने देखिए इस तरह से grow bag में लगाया है। तो 12 बाई 12 इंच के grow bag में आप एक से दो भिंडी के प्लांट लगाएँ। इसके बाद आप देख रहे हैं ये 15 बाई 15 के grow bag हैं। यहाँ पे मैं बता दूँ तो ये 15 बाई 15 के grow bag हैं, तो इसमें आप दो से तीन भिंडी के प्लांट लगा सकते हैं। जैसे आप ये सामने देख रहे हैं तो यहाँ पे तीन भिंडी के पौधे लगे हुए हैं और आप देखिए इसमें कितना अच्छी हमें भिंडी मिली है और काफ़ी अच्छी भिंडी ग्रो हो रही है। साथ में मैं बात करूँ 18 बाई 18 इंच के grow bag की, तो उसमें आप चार से पाँच भिंडी के पौधे लगा सकते हैं। गहराई की बात करें pot की तो मिनिमम 12 इंच गहराई होना ज़रूरी है ताकि जो आपकी भिंडी के पौधे की रूट हैं वो प्रॉपर तरीके से नीचे तक जा सकें, क्योंकि भिंडी में रूट भी जो थोड़ा सा बड़ी होती हैं और इसमें टैप रूट भी होती है जो कि नीचे गहराई में जाती है। तो मिनिमम हाइट 12 इंच आपको लेनी है। तो pot साइज की हमने बात कर ली। अब हम बात करते हैं फर्टिलाइज़र की। भिंडी को फर्टिलाइज़र की काफ़ी ज़्यादा रिक्वायरमेंट होती है क्योंकि इसमें जो प्रोडक्शन होता है वो बहुत ज़्यादा होता है। मतलब इसमें हर दूसरे तीसरे दिन आपको पौधे से भिंडी हार्वेस्ट करने को मिलती रहती है। तो इस समय आपको भिंडी बनाते समय अगर आपने काउडंग मैन्योर मतलब गोबर की खाद मिलाई है तो बहुत ही अच्छा है, क्योंकि भिंडी को गोबर की खाद बहुत फ़ायदेमंद होती है भिंडी में और इससे प्रोडक्शन हमें काफ़ी ज़्यादा मिलता है। तो दूसरी हम बात करें कि भिंडी लगाने के बाद हमें कब फर्टिलाइज़र देना है, तो उसमें हम फर्टिलाइज़र देंगे हर 20 दिन के अंतर से और उसमें हम देंगे गाय के गोबर की खाद, वर्मी कंपोस्ट या किचन वेस्ट कंपोस्ट। आपको इन तीनों खादों को बदल बदल कर देना है, तो आप तीनों में से तीनों को मिक्स कर कर भी दे सकते हैं या अलग अलग टाइम पर बदल बदल कर हर 20 दिन के अंतर से आपको इन खाद को देना है। इससे आपको ढेर सारी भिंडी हार्वेस्ट करने को मिलती रहेंगी। इसके बाद हम बात करें कि आपको भिंडी जो है, इसमें पेस्ट मैनेजमेंट कैसे करना है तो देखिए भिंडी में बहुत ज़्यादा कीड़े तो नहीं लगते हैं, लेकिन कई बार भिंडी में जो है एफिड्स का अटैक हो जाता है और एफिड्स के कारण जो है हमारी भिंडी का प्रोडक्शन रुक जाता है और पौधे डैमेज हो जाते हैं। तो इसे आपको दूर करने के लिए आप प्रिवेंटिव मेथड में नीम ऑयल का स्प्रे कर सकते हैं। तीन से पाँच एम एल नीम ऑयल को एक लीटर पानी में घोल लीजिए और उसमें एक चम्मच आप किसी भी डिश वॉश लिक्विड जो होता है उसे मिला लीजिए और उसका स्प्रे करेंगे तो काफ़ी अच्छा प्रिवेंटिंग मेथड है। इससे एफिड्स का अटैक आपके भिंडी के पौधों पर नहीं होगा। साथ में आप चाहें तो थ्री जी organic पेस्टिसाइड बना सकते हैं, जिसमें गार्लिक, जिंजर और ग्रीन चिली का इस्तेमाल किया जाता है और इन तीनों का पेस्ट बनाकर आप पानी में घोलकर इसका स्प्रे कर सकते हैं। साथ में आप इसमें जो है अनियन और गार्लिक का पेस्ट का भी रेड मिर्च के साथ मतलब अनियन, गार्लिक और लाल मिर्च पाउडर को मिलाकर भी स्प्रे कर सकते हैं। इससे भी काफ़ी हद तक आपके भिंडी के पौधों में पेस्ट का कंट्रोल हो जाएगा। तो कुछ ही organic तरीके थे जिसकी मदद से आप अपने भिंडी के पौधे में जो है organic तरीके से पेस्ट कंट्रोल कर सकते हैं। और बाकी आप इसे फुल सनलाइट में रखेंगे तो इसमें ज़्यादातर कीड़े मकोड़े अटैक नहीं करते और इसमें ज़्यादातर पेस्ट का कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती है। इसके बाद हम बात करें कि आपको हार्वेस्ट कब करना है भिंडी तो भिंडी हार्वेस्ट करने का एक सही समय होता है। जब भिंडी तीन से चार इंच हो जाए तो आपको हार्वेस्ट करना है। मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। तो देखिए जैसे ये भिंडी आपको दिख रही है तो आप इसे एक दिन बाद हार्वेस्ट कर सकते हैं, मतलब कल ये हार्वेस्टिंग के लिए रेडी है, हो जाएगी। और अगर मैं बात करूँ, ये सामने आप जो भिंडी देख रहे हैं तो ये बिल्कुल आज हार्वेस्टिंग के लिए रेडी है, तो इसे आप हार्वेस्ट कर सकते हैं। और साथ में मैं आपको दिखाऊं तो ये जो आप भिंडी देख रहे हैं, ये भिंडी काफ़ी बड़ी हो चुकी है, लेकिन अभी भी स्टिल यह हार्वेस्टिंग के लिए रेडी है और इसे खाया जा सकता है। लेकिन अगर आप बात करें हम नेक्स्ट भिंडी की, तो अगर आप काफ़ी दिन तक भिंडी को छोड़ देंगे तो देखिए भिंडी इस तरीके से हार्ड होने लगेगी और नीचे से यह हार्ड होने लगती है और इसके बीज जो है मैच्योर होने लगते हैं, फिर इसमें वह टेस्ट नहीं बचता। तो आप कोशिश करें कि भिंडी को छोटे स्टेज में ही हार्वेस्ट कर लें। इसका सही स्टेज, हार्वेस्टिंग स्टेज ये होता है जो मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो ये इसका बिल्कुल सही हार्वेस्टिंग स्टेज है जिसमें यह तीन से चार इंच की भिंडी हो जाती है और पतली होती है। इस समय आप इसे हार्वेस्ट कर लीजिए और यह भिंडी जो है दूसरे दिन हार्वेस्ट के लिए तैयार हो जाएगी। इसके बाद बात करें यह भिंडी जो है तो यह दो दिन बाद हार्वेस्ट के लिए तैयार हो जाएगी और इसके ऊपर वाली भिंडी जो है यह चार दिन बाद हमें हार्वेस्ट करने को मिलेगी। इस तरह से जो है भिंडी हमें काफ़ी जल्दी जल्दी हार्वेस्ट करने को मिलती हैं। तो अब बात करते हैं कि अगर आप स्मॉल फैमिली की बात कर रहे हैं तो 10 से 15 प्लांट सफिशियंट होते हैं जो आप अपने घर में एक छोटी फैमिली के लिए भिंडी की जो है हर अल्टरनेट डे आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप दस से बारह प्लांट लगा लेते हैं, तब भी आपको ढेर सारी भिंडी जो है हार्वेस्ट करने को मिलती रहेगी। भिंडी का प्लांट देखने में भी काफ़ी अच्छा लगता है और इसमें जो फ्लावर होता है इसका वह भी काफ़ी सुंदर होता है। देखिए मैं आपको बता रहा हूँ। तो इस तरीके से आप भिंडी को अपने घर में लगाकर ढेर सारी पैदावार ले सकते हैं। इसके बाद हम बात करें कि भिंडी की हार्वेस्टिंग के बाद जो इसकी डेड लीफ होती हैं नीचे की, जैसे कि आप ये देख रहे हैं, तो इस तरीके की लीफ को आपको हटा देना है और इस तरह की जो डेड लीफ हैं सूख जाती हैं या जो आपको दिख रही हैं पुरानी हो रही हैं, येलो हो रही हैं, तो आप इन्हें हटा दें। इससे क्या होता है, एरेशन बनता है, प्रॉपर हवा और सनलाइट हमारे पौधों को मिलती है। अगर आपने एक ही पौधे में तीन से चार प्लांट लगाए हुए हैं तो इस तरीके से नीचे की पत्तियों को हटाते चलें, मतलब इसकी प्रूनिंग समय समय पर करते रहिए, तो आपको इससे ढेर सारा प्रोडक्शन मिलेगा। इसके बाद बात करें कि जो हमारी भिंडी है, अगर हमें इसकी कंटिन्यूअस सप्लाई चाहिए, मतलब आप चाहते हैं कि आपके गार्डन से भिंडी हार्वेस्ट करने को मिलती ही रहे, तो आपको फरवरी से लेके जून तक हर महीने एक बार भिंडी के बीज को लगाना है। लगभग पाँच महीने में इस तरीके से आप हर एक महीने के अंतर से भिंडी के बीज को लगाते जाइए तो आपको इससे भिंडी कंटिन्यूअस सप्लाई मिलती रहेगी। जैसे कि आप देख सकते हैं हमारे यहाँ हमें भिंडी हार्वेस्ट करने को भी मिल रही है और हमने देखिए यहाँ पे नई भिंडी के जो हैं बीज लगाए हुए हैं और देखिए ये चार पौधे कितने अच्छे से ग्रो हो रहे हैं। तो इस तरीके से आपको जो है भिंडी की कंटिन्यूअस सप्लाई मिलती रहेगी और आप हमेशा आपके गार्डन से आप भिंडी हार्वेस्ट कर पाएंगे। तो एक बीस से तीस दिन के अंतर से आप भिंडी के पौधे लगा दीजिए और इन्हें आप फरवरी के महीने से जून के महीने तक लगा सकते हैं। इसके बाद बात करें कि जब अगर आप भिंडी को हार्वेस्ट नहीं कर पाए हैं और भिंडी हार्ड हो गई है, जैसे कि ये भिंडी आप देख सकते हैं, तो इसे आप पौधे में लगा छोड़ दीजिए, कुछ दिन बाद ये सूख जाएगी और इसमें से आप सीड निकाल कर इसे स्टोर कर सकते हैं और नेक्स्ट सीजन के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस तरीके से इन कुछ दस tips की मदद से आप अपने होम गार्डन में ढेर सारी भिंडी ग्रो कर सकते हैं और उससे आप ढेर सारा हार्वेस्ट ले सकते हैं, ढेर सारी भिंडी आपको खाने को मिलेंगी और आप अपनी फैमिली के साथ organic भिंडी का इस्तेमाल कर सकते हैं। बड़े ही आसानी से अपने होम गार्डन में भिंडी को ग्रो कर सकते हैं। तो आपको ये tips कैसी लगी? अगर आपको घर में भिंडी कैसे उगाते हैं, भिंडी को क्या-क्या ज़रूरत होती है भिंडी के प्लांट को ग्रो करने की, इसको लेकर कोई भी सवाल है, कोई भी डाउट है, तो आप उन्हें कमेंट्स बॉक्स में पूछें। साथ में अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो, यूजफुल लगी हो, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। आपका एक लाइक हमारे लिए बहुत ही मायने रखता है। साथ में इस वीडियो को दूसरे लोगों के साथ शेयर करें ताकि वह भी अपने होम गार्डन में ढेर सारी भिंडी को उगा सकें और उससे ढेर सारी भिंडियां हार्वेस्ट कर सकें। तो फिर आज के वीडियो के मैं इतना ही, मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैप्पी gardening.